Hello everyone, welcome to last part of class 11 chapter. और चैप्टर का नाम है CONFRONTATION OF CULTURE। काफ़ी सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। अब यहाँ पे एक प्यारी सी बात ये क्या कर रहे हैं कि जो सिल्वर माइंस थी पेरू के अंदर, उतनी भी प्यारी बात नहीं है, इनफैक्ट दुख भरी बात है ये। अब जो ये, अ, बातें यहाँ पे कर रहे हैं वो क्या कहते हैं कि जो सिल्वर माइंस थी ना पेरू में, उनका जो फंक्शनिंग था वो लगभग फिफ्टीन फिफ्टीज़ में स्टार्ट हुआ था। और जो मॉन्क थे वहाँ के, डोमिनिगो दी सैंतो थॉमस, वो क्या बोलते हैं कि उन्होंने वहाँ के जो लोग थे, जो इंडीज़ थे, जो इंडियंस थे, ऐसा लगता था कि वो उनको नरक की आग में डाल देते थे, नरक के मुँह में डाल देते थे। इतना खतरनाक माइंस होता था वो, क्योंकि कई सारी माइंस ऐसे होती हैं जो, अ, लाइफ तक ले सकती है, क्योंकि उनके अंदर बहुत ही खतरनाक गैसेस वगैरह होती हैं, सारी चीज़ें होती हैं। सो दैट्स वाई वो उनको ये बोला करते थे कि ऐसा लगता था मौत के मुँह में डाल दिया उन्हें, और ट्रीट करते थे एकदम स्ट्रे एनिमल्स के जैसे। अब 1601 में फिल-, फिलिप टू ऑफ स्पेन, उन्होंने पब्लिकली तो फोर्स लेबर को बैन कर दिया, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ अरेंजमेंट कर दिया कि सीक्रेटली ये चीज़ कंटिन्यू हो रही थी, पर पब्लिकली बैन होने की वजह से एक टाइम के बाद जो लोकल, अ, पीपल थे, क्रिश्चियन चाहे नॉन क्रिश्चियन, वो सबके सब फ्री घूमने लग गए। अब जो वहाँ पे यूरोपियन सेटलर्स थे उनको बड़ा गुस्सा आया लगभग 2 साल के अंदर ही, और उन्होंने किंग को क्या फोर्स किया कि भाई तुम ये लॉ जो है इसको वापस लो, ऐसे नहीं चलेगा, और इंस्लेवमेंट वापस से शुरू कर दिया गया। अब न्यू इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बिगन हुई, कैटल फार्मिंग होने लग गया लैंड में, जिसकी वजह से फॉरेस्ट क्लियर होने लग गए, और जो माइनिंग थी वो गोल्ड की माइनिंग 1700 में स्टार्ट हो गई थी, जिसकी वजह से चीप लेबर की डिमांड थी वो कंटिन्यू रही थी। और जो लोकल पीपल थे उनको ऑब्वियस सी बात है इंस्लेवमेंट बिल्कुल पसंद नहीं था। अब जो ऑल्टरनेटिव था वो क्या था कि, अ, अफ्रीका की तरफ जाएँ। अब अफ्रीका की तरफ जाके वो क्या करा उन्होंने, लगभग आप मानिए 300 साल यानी 1550 से 1880s के अंदर वो 36 लाख अफ्रीकन स्लेव्स को ब्राज़ील में ला चुके थे, लगभग 36 lakh. This was almost half the total number of African slaves imported into the America. America से लगभग आधे स्लेव्स को वहाँ पे बुला चुके थे। अब अर्ली डिबेट्स होने लग गई थी 1780s में, स्लेवरी अबॉलिश कर दी जाए, बहुत सारी आर्ग्यूमेंट्स इन सारी चीज़ों पर होती थी। वो ये भी क्या पॉइंट किया करते थे कि यूरोपियन ट्रेडर्स जो थे ना, जो ये अफ्रीकन को स्लेव बना के ले जाते थे, उनको कुछ अफ्रीकन ही हेल्प करते थे कि वो यंग मैन और वुमेन को कैप्चर कर सके, उनको स्लेव्स बनाया जा सके, और ताकि उनकी कंट्री में इस चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। क्रॉप्स जो है वो उनको बदले में कुछ क्रॉप्स दिया करते थे। कौन-कौन सी क्रॉप्स? मेज़, मैनियक, कसावा, और जो उनका बाद में स्टेपल फ़ूड बन गया था। अब ये ऑटोबायोग्राफी में क्या कहते हैं कि जो फ्रीड स्लेव है हमारे, मतलब फ्रीड स्लेव इनकी ऑटोबायोग्राफी है ओलाउदा इक्वेनियो, उन्होंने क्या रिप्लाई किया कि जो स्लेव्स थे ना अफ्रीका में, उनको as a part of family देखा जाता था। लाइक इन नाइनटीन फोर्टीज़ उनकी बुक आई थी कैपिटलिज्म एंड स्लेवरी, उसमें एरिक विलियम्स जो one of the first modern historians थे, जिन्होंने अफ्रीकन स्लेव्स की सफरिंग को शो करना शुरू किया था। अब देखिए पता है क्या, स्लेव्स का भी अपना अपना सब फंडा टाइप है, अपनी अपनी सारी चीज़ें हैं कि कुछ स्लेव्स को तो अच्छे मास्टर मिलते थे जिसकी वजह से उनका ट्रीटमेंट क्या होता था, अच्छा होता था, और कुछ स्लेव्स ऐसे थे जिनका ट्रीटमेंट बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ करता था। लाइक like, uh, कुछ आप नॉर्मल मान लीजिए, जैसे आप पेट ले रहे हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पेट को एकदम बच्चे जैसे रखते हैं, बहुत ज़्यादा देखभाल करते हैं उनका, पर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उनसे बहुत बुरी तरीके से बर्ताव करते हैं, उनको मारते पीटते हैं, लाइक वो बिल्कुल लायक ही नहीं है वो पेट रखने के, ये वाली सिचुएशन थी। So that's why different different slaves का ना जो डिफरेंट डिफरेंट एक्सपीरियंस है वो अलग ही रहेगा, कुछ के लिए वो बेस्ट रहेगा, कुछ के लिए वो बेस्ट नहीं रहेगा। तो अगर हम किसी भी एक की बात माने कि लाइक वो बहुत अच्छा था या उसने एकदम आ, कहानी एकदम जो बताई है अपनी अच्छी सी बताई है, सही कहानी बताई है, तो ऑब्वियस सी बात है उसकी कहानी सही है, उसकी कहानी बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरे की कहानी गलत है ये आप नहीं कह सकते हो। हो सकता है दूसरे के साथ बुरा व्यवहार हुआ हो, बुरा बर्ताव हुआ हो, ठीक। अब इस चैप्टर का एपिलॉग हमें क्या कहता है कि अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में जो यूरोपियन सेटलर्स थे साउथ अमेरिकन कॉलोनीज़ में, उनको एक तरीके से रिबेल करना था स्पेन और पुर्तगाल से ताकि वो इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ बन सकें। और 1776 में जो थर्टीन नॉर्थ अमेरिकन कॉलोनीज़ है उन्होंने ब्रिटेन से लड़ाई करी और उन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका यानी कि यूएसए का फॉर्मेशन किया। अब जो साउथ अमेरिका आज की टाइम पे है उसको लैटिन अमेरिका भी कहते हैं, क्योंकि स्पेनिश और पुर्तगीज़ की जो दो मेन लैंग्वेज है वो लैटिन है और वो मानते हैं कि they are part of Latin family of languages. लेकिन जो इनहेबिटेंट्स हैं, जो यहाँ पे लोग हैं, वो मोस्टली यूरोप के ही रहने वाले हैं, या तो यूरोपियन है या अफ्रीकन है। मोस्ट ऑफ देम कैथोलिक हैं और उनका कल्चर में काफ़ी सारे एलिमेंट्स हैं नेटिव ट्रेडिशन के, जिसके अंदर यूरोपियन ट्रेडिशन मिक्स हैं। सो, इस तरीके से हमारा ये प्यारा सा चैप्टर एंड होता है। अब इसका जो अगला चैप्टर है टुवर्ड्स मॉडर्नाइजेशन की टाइमलाइन का, टुवर्ड्स मॉडर्नाइजेशन की थीम का, उसको हम कवर करेंगे। उसमें आएगा हमारा इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। एकदम तबाही चैप्टर है, बहुत ही बढ़िया बेहतरीन चैप्टर है, पढ़ के मज़ा आ जाएगा। और ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है इलेवेंथ के लिए भी और लाइफ में अगर हिस्ट्री से कुछ करना है तो उसके लिए भी। सो, इस क्लास को यहीं तक रखते हैं। आपको कोई भी कंफ्यूजन या क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। I will try to answer each and every query as soon as possible.
So thank you so much, meet you all in my next video. Thank you.